नमस्ते बच्चों, कैसे हो? आज हम स्टार्ट करेंगे 4.2 एक्सरसाइज क्लास नाइन्थ मैथमेटिक्स की। 4.2 के क्वेश्चन आपको पता है कि सेकंड क्वेश्चन का पहला पार्ट और दूसरा पार्ट पूरा हो चुका है, आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको समझ नहीं आया होगा तो आप उसमें व्यूज़ अपने कमेंट्स में भेज सकते हैं, जिससे तुम्हारे लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। इसके बाद मैं आपके लिए साइंस की भी वीडियोस बनाऊंगा और कुछ तो बना रखी हैं, अभी तीन चैप्टर की वीडियोस बनी हुई हैं, उन्हें भी आप वॉच कर सकते हैं। चलो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड के थर्ड पार्ट। उसमें क्या निकालना था बेटे? देखिए हमारी जो पुरानी वीडियो है उसके बाद जो नई वीडियो बनेगी वो नई वीडियो हमारी पुरानी वीडियो के बाद वाले जितने भी क्वेश्चन है उसी से ही स्टार्ट होगी। अगर आज जितना क्वेश्चन हमारे हो जाएंगे उससे आगे क्वेश्चन हमारे ऑटोमेटिकली नेक्स्ट वीडियो में आएंगे। मीन्स हमारी जो वीडियो है वो क्या बेटे, they are interconnected to each other. जो आज काम खत्म होगा वहां से अगली वीडियो में आपको बताई जाएगी या कराई जाएगी। राइट फोर सॉल्यूशन, चार सॉल्यूशन निकालने थे टेबल वाले, पहला हो गया था, दूसरा हो गया था, हम तीसरा करेंगे बेटे। X is equal to four y, क्या करेंगे बेटे, x is equal to four y, x is equal to four y, इसके चार सॉल्यूशन निकालने हैं। और ये आपको पता था बेटे क्या बनाते थे, इसमें टेबल बनाते थे। क्या बनाते थे, टेबल। ये x और ये y, ऐसी टेबल बनाते थे। मैंने सारी टेबल कैसी बनाई है, हॉरिजॉन्टल बनाई है, इसमें चलो वर्टिकल बना देते हैं। कितने सॉल्यूशन निकालने हैं, चार, चार सॉल्यूशन निकालने हैं। चलो बेटे निकालते हैं, देखते हैं जरा। X is equal to four y, यहाँ पर क्या बेटे, x हमारा एल एच एस में, y हमारा आर एच एस में। तो हम आसान कौन सा रहेगा बेटे, पहले आर एच एस की वैल्यू पुट करेंगे। और आर एच एस में क्या है हमारे पास, y है। तो ज़्यादातर हमने कैसे किए हैं, y is equal to x plus four या y is equal to three x. अब गलती से x is equal to four y आ गया, तो किसकी वैल्यू पुट करेंगे बेटे, y की वैल्यू पुट करेंगे। तो put y is equal to zero, y is equal to zero. जब y की जगह जीरो रखेंगे बेटे, put y is equal to zero, जहां पर y है वहां क्या रख देंगे बेटे, जीरो रख देंगे। तो x is equal to four into में जीरो, तो फोर को जीरो से मल्टीप्लाई करो बेटे, क्या आएगा, जीरो आएगा। क्या आएगा, जीरो आएगा। इसका मतलब जब हमने y की जगह जीरो रखा तो x भी जीरो आ गया, x y जीरो रखा तो x भी जीरो आ गया बेटे। अब क्या रखेंगे बेटे, put y is equal to one, y क्या रखेंगे, वन रखेंगे। हमने x y जीरो रखा तो x हमारे पास जीरो आ गया। अगर हम क्या रखेंगे, y is equal to one, तो जहां पर y है वहां वन रख देंगे, तो हमारे पे क्या बचेगा, x is equal to four y, x का x, फोर का फोर, y की जगह वन, तो फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा बेटे, फोर, तो x फोर आ गया। x फोर कब आया, जब y वन था।
अब आगे निकालेंगे बेटे, अभी तो दो ही सॉल्यूशन निकलने हैं। अच्छा बेटे, सॉल्यूशन का मतलब क्या है कि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, मींस x और y की वैल्यू क्या रखें जिससे ये इक्वेशन नाराज ना हो, जिससे ये इक्वेशन क्या हो जाए बेटे, हल हो जाए, नाराज ना हो, बराबर बराबर हिस्सा हो, एल एच एस को भी बराबर और आर एच एस को भी बराबर बराबर हिस्सा मिले। अब क्या रखेंगे बेटे, put y is equal to एक माइनस में भी ले लेते बेटे, माइनस वन, वाई की जगह क्या रखेंगे, माइनस वन। देखो बेटे y माइनस वन रख दिया। देखो ये x is equal to y, four y में जब y की वैल्यू रखते हैं और x की आती है तो हमसे बड़ी गलती हो जाती है। क्या गलती होती है, हम पुट करते हैं y की वैल्यू रख देते हैं x की जगह, तो ऐसा मत करना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। गड़बड़ हो जाएगी तो नंबर भी नहीं आएंगे, तो नम तो आपको कॉन्सेप्ट भी क्लियर नहीं होगा। तो x is equal to क्या आएगा बेटे, फोर वाई, वाई की जगह माइनस वन, देखो y की जगह क्या रखेंगे, माइनस वन, तो x is equal to four bracket minus one, four one जा फोर और ये माइनस आगे आ गया, तो y क्या रखा बेटे, माइनस वन, तो x कितना आ गया, माइनस फोर। कितने सॉल्यूशन हो गए, वन टू थ्री। अब नेक्स्ट वाला बेटे, अब क्या रखेंगे बेटे, put y is equal to क्या रखेंगे बेटे, टू रखेंगे। क्या रखेंगे, टू रखेंगे। Y कहाँ रखेंगे, इस इक्वेशन में, और इक्वेशन मेरे पास क्या है, x is equal to four y, x equal to four, y की जगह क्या रख देंगे, टू, तो फोर टू जा एट, तो x कितना आ गया, एट आ गया बेटे, x is eight, x eight आ गया कब, जब y क्या रखा था, टू। तो ये कितने सॉल्यूशन है बेटे, one two three four solution है। चाहे ऐसे करिए वर्टिकल में, चाहे आप हॉरिजॉन्टल और या हॉरिजॉन्टल में भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, लेकिन गलती नहीं होनी चाहिए। गलत हो गया तो गड़बड़ हो जाएगी। जीरो जीरो एक्स चार वाई वन, एक्स माइनस चार वाई माइनस वन, एक्स आठ और वाई दो, या तो वर्टिकल बनाइए या हॉरिजॉन्टल बनाइए, करना तो पड़ेगा। चलो अब करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पर मूव करते हैं बेटे। तीसरा क्वेश्चन नंबर क्या है जरा देखते हैं बेटे कैसा है। ये कह रहा है बेटे check which of the following are the solution of, which of the following are solution. Solution mean जिसमें एल एच एस, सॉल्यूशन का मतलब है L H S R H S के बराबर आना चाहिए। अगर L H S R H S के बराबर नहीं है तो सॉल्यूशन नहीं है। X minus two y is equal to four which are not. देखिए बेटे x minus two y equation क्या है बेटे मेरे पास, x minus two y is equal to four, ये इक्वेशन है।
और पहला पार्ट देखिए बेटे, पहला पार्ट है मेरे पास जीरो कॉमा टू और दूसरा पार्ट है बेटे, पहला पार्ट करते हैं पहले। तो कह रहे बेटे check which of the following, ये जो हमारे पास हमारे पास चार पॉइंट दे रखे हैं बेटे, देखो पाँच पॉइंट दे रखे हैं, one two three four five, five part है इसके। ये पाँच पार्ट में से कौन सा पार्ट इस इक्वेशन का सॉल्यूशन है? इस इक्वेशन का सॉल्यूशन का मतलब बेटे क्या है कि जिसमें एल एच एस और आर एच एस बराबर आ जाएँ, तो इसका मतलब L H S R H S के बराबर जिसमें आएगा वही पॉइंट क्या होंगे इसके सॉल्यूशन। जिसमें L H S R H S के बराबर नहीं होगा वो पॉइंट इसके सॉल्यूशन नहीं होंगे। तो हम क्या करेंगे बेटे, पहला पॉइंट किसको बताता है बेटे, एक्स को, दूसरा पॉइंट वाई को। एक्स की वैल्यू और वाई की वैल्यू कहाँ रख देंगे, इस इक्वेशन में रख देंगे। अगर L H S R H S के बराबर आता है तो सॉल्यूशन है, नहीं तो सॉल्यूशन नहीं है। देखो पहला पार्ट एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू टू, तो इसमें पुट कर देंगे। अगर L H S R H S के बराबर आता है तो सॉल्यूशन है, नहीं आता है तो नहीं है। जहाँ पर एक्स है वहाँ जीरो रख देंगे बेटे। तो बोलो जरा बेटे, x minus two y is equal to four, तो बोलो एक्स की जगह क्या रखेंगे, जीरो माइनस टू, वाई की जगह two is equal to four आ गया। Zero minus four, two two जा four is equal to four आ गया। Zero minus four minus four is equal to four, क्या माइनस फोर फोर के बराबर है, नो। तो इसका मतलब L H S not equal to R H S, L H S R H S के बराबर नहीं है। जब L H S R H S के बराबर नहीं है तो जीरो कॉमा टू क्या इसका सॉल्यूशन है, इसका सॉल्यूशन नहीं है। तो देयरफॉर लास्ट में लिखेंगे बेटे, therefore zero comma two is not solution of, solution of किसका बेटे, x minus two y is equal to four. या ये भी लिखते हैं बेटे नो, नो जीरो कॉमा टू। आया समझ? देखो कितना आसान क्वेश्चन है, आप परेशान हो जाते हो। दूसरा बेटे क्या कह रहा है, two comma zero, two comma zero. अब x की जगह क्या रख देंगे, टू, y की जगह जीरो, x की जगह क्या रख देंगे बेटे, टू, y की जगह जीरो। तो बोलो बेटे क्या आएगा, x minus two y is equal to four, x की जगह टू माइनस टू, वाई की जगह जीरो। देखो बेटे x की जगह टू माइनस का माइनस टू की जगह टू, वाई की जगह zero is equal to four. Two minus zero को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, zero is equal to four. Two में से जीरो गया, two is equal to four. क्या टू फोर के इक्वल है? No. L H S not equal to R H S. इसका मतलब टू जो है फोर के इक्वल नहीं है। जब नहीं है तो इसका मतलब क्या लिखेंगे बेटे, नो, नो बोलो नो के बाद क्या लिखेंगे, two comma zero is not solution of सॉल्यूशन ऑफ किसका बेटे, x minus two y is equal to four, इसका सॉल्यूशन नहीं है। अब करेंगे अगला पार्ट। आप तो बड़े अच्छे अच्छे बता दे क्वेश्चन बेटे। अब आगे देखते हैं बेटे। अब आपको मैं एक मिनट दूंगा बेटे करने के लिए, आप करते हो देखते नहीं करते। थर्ड पार्ट क्या करें बेटे, फोर कॉमा जीरो, तो x की जगह फोर रखेंगे, y की जगह जीरो, तो बोलो x minus two y is equal to four. रखो बेटे x की जगह फोर, y की जगह जीरो। देखते हैं आपका आंसर आता है या नहीं है। रिवाइज ज़्यादा से ज़्यादा करनी है बेटे, अधिक से अधिक क्वेश्चन करने हैं ताकि आपको प्रैक्ट नंबर लाने में, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने में कोई डाउट ना हो। अपने छोटे छोटे पॉइंट क्लियर करा करो। देखिए अब है या नहीं है पता नहीं बेटे। x की जगह फोर, y की जगह जीरो, देखो फोर माइनस टू, y की जगह zero is equal to four आ गया। फोर माइनस टू को जीरो से multiply, zero is equal to four में से जीरो गया, फोर इक्वल टू फोर, तो चार किसके बराबर, चार के बराबर। तो एल एच एस किसके बराबर आ गया, आर एच एस के बराबर। जब L H S R H S बराबर हो, L H S R H S के बराबर हो तो क्या होगा बेटे, तो देयर यस, क्या लिखेंगे, यस, तो क्या लिखेंगे बेटे, four comma zero is solution of, solution of किसका बेटे, solution of x minus two y is equal to four, इसका सॉल्यूशन है। अब करेंगे अगला, ओहो अगला तो रूट वाला आ गया भाई, ये तो बड़ा परेशान कर देगा तुम्हारे को, लेकिन परेशान होने की जरूरत नहीं है। रूट टू और ये फोर रूट टू, अब ये रूट वाले पोर्शनों ने तो बड़ा परेशान कर देते हैं नाइन्थ में। ये किसकी वैल्यू है बेटे, x की वैल्यू। ये किसकी वैल्यू है, y की। x की जगह क्या रखेंगे, रूट टू, y की जगह बेटे बोलो y की जगह फोर रूट टू। तो करे करो बेटे, क्या करेंगे देखो, तो मेरे पास इक्वेशन क्या है, x minus two y is equal to four, x की जगह रूट टू रख दिया, देखो माइनस का माइनस टू का टू, y की जगह four root two, four root two is equal to four आ गया। ये क्या आ गया, रूट टू माइनस टू को किससे मल्टीप्लाई, फोर से, टू फोर जा एट। अब बेटे टू को रूट टू से मल्टीप्लाई मत कर देना, क्योंकि फोर रूट टू एक साथ है, अगर बीच में प्लस होता तो हम अलग अलग मल्टीप्लाई करते, लेकिन ये क्या है बेटे, एक ही साथ है, दोनों आपस में मल्टीप्लाई है, तो इसका मतलब ये टू केवल एक बारी मल्टीप्लाई होगा। अगर ऐसे होता बेटे फोर प्लस रूट टू और बाहर क्या होता रूट टू, तो ये इससे भी मल्टीप्लाई होता, इससे भी मल्टीप्लाई होता। क्यों होता, क्योंकि इसमें कितनी टर्म हो गई, दो टर्म हो गई।
तो ये एक बारी मल्टीप्लाई होगा बेटे, eight root eight root two is equal to four. अब कैसे माइनस करें? देखिए बेटे दो तरीके हैं, इसका कोफिशिएंट एक है, इसका कोफिशिएंट आठ है, तो एट रूट टू दोनों में सेम है, रूट टू दोनों में क्या है सेम, तो ये वन हो गया, ये माइनस एट हो गया, तो बचा क्या बेटे माइनस सेवन, माइनस देखो रूट एट का कोफिशिएंट वन, ये कितने रूट टू है एक है, और ये कितने बेटे एट, और वो भी किसका माइनस का, रूट टू दोनों में सेम, सेम है, तो एट में से वन को माइनस कर देंगे, क्या बचेगा माइनस सेवन, ठीक है। और दूसरा तरीका देखिए बेटे, दोनों में क्या कॉमन आ गया रूट टू कॉमन आ गया, ब्रैकेट रूट टू क्या आ गया कॉमन आ गया, डायरेक्ट लिख दोगे तो अच्छी बात है, रूट टू कॉमन आ गया, यहाँ क्या बचा बेटे कुछ नहीं बचा, जिसके साथ कुछ नहीं होता उसके साथ एक भगवान होता है बेटे, वन इज गॉड, तो इसका मतलब वो छुपा हुआ होता है, ये वन छुपा हुआ है हमें नहीं पता, तो वैसे भी वन हर किसी के साथ मल्टीप्लाई होता है तो वही नंबर आता है, तो वन माइनस ये रूट टू बाहर आ गया, बचा क्या eight is equal to four, ये क्या आ गया root two, one minus eight कितना होगा पता नहीं जी, अरे क्यों नहीं पता, minus seven is equal to four, one plus का एट माइनस का, देखो बेटे एट और ये वन, बड़ा पहले लिख दिया छोटा बाद में, अगर एक माइनस का और एक प्लस का हो, एक नंबर माइनस का और एक नंबर प्लस का हो, तो क्या करेंगे बेटे माइनस करेंगे, क्या करेंगे माइनस करेंगे, किस में से बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू क्या कर देंगे माइनस कर देंगे, तो क्या आएगा बेटे माइनस सेवन, माइनस सेवन ही लिखा है, आगे मल्टीप्लाई कर दो, इसको हम ऐसे भी लिखते हैं बेटे seven root two is equal to four, क्या दोनों सेम है? नो, दोनों सेम नहीं है, तो इसका मतलब L H S not equal to R H S, तो क्या ये सॉल्यूशन है? नो, सॉल्यूशन है ही नहीं जी। क्यों नहीं है? क्योंकि L H S R H S के बराबर नहीं है। Therefore no root two four root two is not solution of, is not solution of किसका बेटे x minus two y is equal to four का सॉल्यूशन नहीं है। ये जो पॉइंट है ये इसके सॉल्यूशन नहीं है। अब आगे क्या करेंगे बेटे, लास्ट पार्ट है one comma one, fifth part, one comma one, one comma one mean x की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू वन, तो एक्स की जगह क्या रख देंगे वन, वाई की जगह क्या रख देंगे वन, तो बोलो बेटे x minus two y is equal to four, x minus two y is equal to four, x की जगह क्या आएगा बेटे वन माइनस टू, वाई की जगह one is equal to four, तो वन का वन, टू को वन से टू वन जा two is equal to four, one minus two is equal to four, one minus two is equal to four, one minus two is equal to four, तो क्या है बेटे one minus two minus one is equal to four, क्या माइनस वन फोर के इक्वल है? नो, तो L H S not equal to R H S, L H S R H S के बराबर नहीं है। देयरफॉर क्या लिखें बेटे no One comma one is not solution of, is not solution of किसका बेटे, x minus two y is equal to four का सॉल्यूशन नहीं है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर दूसरा खत्म। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर किस पर, फोर पर। ओहो, फोर कैसा है बेटे, देखो find the value of k, किसकी वैल्यू निकालनी है बेटे, के की वैल्यू निकालनी है। जबकि x क्या है मेरे पास दो, y क्या है वन, x की जगह क्या रखेंगे टू, y की जगह क्या रखेंगे वन, इज अ सॉल्यूशन। इसका मतलब टू और वन, x की जगह टू, y की जगह वन, जो x और टू और वन है सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन, इसके क्या है सॉल्यूशन है। Solution mean L H S is equal to R H S. Solution का मतलब है L H S is equal to R H S. तो इसका मतलब x की जगह, x की जगह टू रख देंगे, y की जगह वन रख देंगे, तो k की वैल्यू अपने आप आ जाएगी। तो क्या रखेंगे बेटे, देखो बस एक पॉइंट लिखेंगे बेटे, टू फाइंड के क्वेश्चन नंबर फोर क्या लिखेंगे, if x equal to two y is equal to one is solution of किसका बेटे, सॉल्यूशन ऑफ किसका, four x plus three y is equal to k, यही है। तो T H E N then, then क्या होगा बेटे, L H S is equal to क्या होगा हमेशा R H S. L H S क्या होना चाहिए, आर एच एस। ये लिखने की जरूरत आपको पेपर में नहीं है। इसका मतलब क्या हो गया, x की जगह दो रखेंगे और y की जगह एक रखेंगे, क्योंकि x दो के बराबर है और y एक के बराबर है। ये हमें कह रहा है करने के लिए, तो हमें करना पड़ेगा। तो फोर एक्स की जगह टू रख दो, प्लस का प्लस थ्री का थ्री, y की जगह one is equal to k. तो फोर को टू से मल्टीप्लाई कर दिया एट आ गया, प्लस थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया तो थ्री आ गया, इज इक्वल टू क्या बचा बेटे, वन के बचा, क्या बचा के। तो आंसर क्या आएगा ये बेटे टू एक्स है, सॉरी मैंने क्वेश्चन गलत उतार दिया, देखो टू एक्स है, दिस इज टू एक्स, और ये फोर टू टू जा फोर हो जाएगा। ये क्वेश्चन गलत उतार दिया बेटे, two x plus three y is equal to k, two x की जगह टू रख दिया, प्लस का प्लस थ्री वाई की जगह वन रख दिया इज इक्वल टू के, टू को टू से मल्टीप्लाई फोर, थ्री को वन से के इज इक्वल टू थ्री को वन से थ्री आ गया is equal to k, four plus one seven is equal to k. तो क्या आएगा बेटे, के इज इक्वल टू सेवन। तो के की वैल्यू क्या आ गई बेटे, सेवन आ गई। कब, जब x बराबर है दो रख दिया और y बराबर है एक रख दिया, x is equal to two और y is equal to one, ये इसके क्या थे बेटे, सॉल्यूशन थे। क्या थे इसके सॉल्यूशन, देखो टू टू जा फोर प्लस थ्री वन जा three is equal to k, four plus one is equal to four plus three is equal to k, seven is equal to k, तो k is equal to seven. K की वैल्यू सेवन आ गई कब, जब x की जगह टू और y की जगह वन रखा। तो this is the Exercise 4.2 is complete. अब हम मूव करेंगे एक्सरसाइज 4.3 में। देखिए बेटे 4.3 में जरा ध्यान रखना बेटे, 4.3, 4.3 क्या है बेटे? देखिए बेटे एक्सरसाइज 4.3 करने से पहले कुछ हम डिस्कस कर लेते हैं। हमारे पास linear equation in two variable, हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है बेटे? A x plus b y plus c equal to zero, ये तो आपको पता है। जबकि ए क्या है बेटे? What is a and what is b और what is c. ए क्या है मेरे पास? कोफिशिएंट ऑफ, कोफिशिएंट ऑफ क्या? एक्स। और बी क्या है बेटे? Coefficient of, coefficient of y. और सी क्या है बेटे? Constant term, constant term means तीन टर्म है मेरे पास, एक्स, वाई और c, means a x, b y और सी। एक टर्म ये है, एक टर्म ये है और एक टर्म ये है। अब इसे बोलते हैं हम linear equation in two variable. Linear equation, ये तो बात डिस्कस हो चुका है बेटे, इक्वेशन इन टू वेरिएबल। अगर हम इसके ग्राफ में रिप्रेजेंट करते हैं बेटे और इसके सॉल्यूशन निकालते हैं, अभी हमने पीछे सॉल्यूशन निकाले थे, कितने निकाले थे बेटे? हमने इसके चार सॉल्यूशन निकाले थे। क्या इसके पाँच सॉल्यूशन निकालते हैं? यस। क्या इसके आठ सॉल्यूशन निकाल सकते हैं? यस। इसके हम मैनी सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। ये क्वेश्चन भी हो चुका है 4.2 में। Means linear equation in two variable में जो सॉल्यूशन होते हैं वो क्या होते हैं बेटे? इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन होते हैं। They have infinite linear equation, linear equation, linear equation in two variable, in two variable, linear equation in two variable has क्या बेटे? Infinite, infinite many solution, infinite many solution. Mean x और वाई की वैल्यू अगर बहुत सारी निकलेंगी जो किसी भी linear equation in two variable को सेटिस्फाई करेगा। अब यहाँ पर देखो बेटे, जरा ध्यान रखिए, कभी भी कभी linear equation ग्राफ ड्रॉ करते हैं, ध्यान रखना। अगर मैंने x इक्वल टू जीरो कर दिया बेटे, x इक्वल टू जीरो, ये जो इक्वेशन है बेटे ध्यान रखना बेटे, x is equal to zero is the equation, ये जो x is equal to zero बेटे ये इक्वेशन होगी किसकी बेटे? X equal to zero is the equation of किसकी होगी बेटे? Y एक्सिस की। क्या होगी? Y एक्सिस की। क्यों? क्योंकि y एक्सिस पर x की वैल्यू जीरो होती है। कैसे देखो ध्यान से बेटा, ये बताता हूं आपको। ये देखो, ये मेरे पास क्या है, एक मैंने ग्राफ ड्रॉ किया, ये लाइन ड्रॉ की बेटे, दो लाइन है। ये कौन सी थी? एक्स एक्सिस, जिसे हम एब्सिसा बोलते थे। ये क्या है बेटे? वाई एक्सिस, जिसे क्या बोलते थे? ऑर्डिनेट। जहां पर ये इंटरसेक्ट होता था उसे क्या बोलते थे बेटे? ओरिजिन। ये horizontal, x axis, vertical, y axis, ये ओरिजिन।
इस पॉइंट, इस ला-, इस लाइन में जो वाई एक्सिस है बेटे, इसमें x की वैल्यू हमेशा जीरो होती है। तो क्या कह रहा है बेटे, x is equal to zero, ये किसकी इक्वेशन है बेटे, वाई एक्सिस की। यहाँ पर क्या होगा बेटे, अगर मान लो x की वैल्यू हमेशा जीरो होगी, y की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, ये a रख दिया y, कुछ भी हो सकती है बेटे, y1 कुछ भी होगा, बट इन इस एक्सिस पर, y एक्सिस पर x की वैल्यू हमेशा जीरो होगी। तो x is equal to zero किसकी इक्वेशन है बेटे, y एक्सिस की। अब इसका उल्टा ध्यान रखना, y is equal to zero, शाबाश, y is equal to zero, y is equal to zero किस पर होगा बेटे, x एक्सिस पर। X एक्सिस हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है और y क्या है बेटे, वर्टिकल, मींस हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस में वर्टिकल की वैल्यू हमेशा जीरो होगी। तो y is equal to zero ये किसकी इक्वेशन होगी बेटे, this is the equation of x axis. ध्यान रखना बेटे, अगर कभी एमसीक्यू में पूछेंगे x is equal to zero equation of y axis, equation of x axis या नन ऑफ दिस, जो भी है बेटे ध्यान रखना। इसका मतलब y एक्सिस पर इक्वेशन क्या होगी बेटे, x is equal to zero, और x एक्सिस पर इक्वेशन क्या होगी बेटे, y is equal to zero. These two point are very very important, ये बड़ी गड़बड़ करते हैं बच्चे। अब जरा ध्यान रखना बेटे, मैंने क्या ले लिया, x इक्वल टू टू ले लिया। ध्यान रखना बेटे, x इक्वल टू टू, देखो आपने पीछे करा भी है, x is equal to two, one और ये two, three four, one two three four, मैंने एक पॉइंट ले लिया, माइनस वन, ये तो पता है बेटे आपको, माइनस टू, ये क्या आ गया वन और ये टू और ये माइनस वन और ये माइनस टू। तो बेटे x is equal to two ले लिया, ये रहा, ये पॉइंट आ गया। इस पॉइंट पर हम ग्राफ ड्रॉ करेंगे बेटे। अगर इस पॉइंट पर ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो ये क्या होगा बेटे, सीधी लाइन आएगी। क्या आएगी, सीधी लाइन। और ये सीधी लाइन क्या होगी बेटे, किसके पैरेलल होगी, किसके पैरेलल बोलिए, it is parallel to Y axis. इसका मतलब जब हमें x का पॉइंट कुछ भी दे रखा हो, x is equal to two या x is equal to five या x is equal to a, ध्यान रखना बेटे, ये क्या होगी हमेशा बेटे, स्ट्रेट लाइन होगी but parallel to y axis. It mean x is equal to a, straight parallel line, straight क्या होगी बेटे, parallel line, straight line, straight sorry straight line parallel to, parallel to किसके, y एक्सिस के। किसके पैरेलल होगी, y एक्सिस के। इसका मतलब x का कोई भी पॉइंट है वो किसके पैरेलल होगा बेटे, y एक्सिस के। इसका मतलब y एक्स, इस लाइन की y एक्सिस से कितनी दूरी है बेटे, टू यूनिट दूरी है। ध्यान रखना, ये जो लाइन है और इस इक्वेशन का नाम क्या है बेटे, इस इक्वेशन का नाम है x equal to two, x equal to two. X equal to two means ये पैरेलल किसके, y एक्सिस के। X is equal to two means it is parallel to y axis, और y से ये कितनी दूरी पर है बेटे, टू यूनिट डिस्टेंस पर है। X is equal to five का मतलब क्या बेटे, ये किसके पैरेलल है, y के पैरेलल है, और y से कितनी दूरी पर है, पाँच यूनिट की डिस्टेंस पर है। किधर की तरफ, राइट की तरफ। X is equal to a, x is equal to a किसके पैरेलल है बेटे, वाई एक्सिस के पैरेलल है। तो इसका मतलब वाई एक्सिस से कितनी दूरी पर है? ए डिस्टेंस की दूर, ए डिस्टेंस पर है। इसका उल्टा कर दिया बेटे, ये भी हो सकता है। सेकंड, अगर मान लो गलती से क्या लिख दिया बेटे, y is equal to two और y is equal to minus three और y is equal to b। अब मैंने तीन पॉइंट और ले लिए। अब again I am drawing graph, ध्यान रखना बेटे, ये ग्राफ ड्रॉ किया, जरा ध्यान रखना, ये क्या है बेटे मेरे पास, एक्स डैश मीन माइनस, ये क्या है बेटे एक्स प्लस, और ये क्या है बेटे वाई प्लस, और ये क्या है बेटे वाई माइनस। ये क्या है मेरे पास ओरिजिन, मैंने कुछ वैल्यू रख दी बेटे one two three four five minus one minus two minus three minus four, ये क्या आ गया one two three four five, ये क्या आ गया बेटे वन, ये क्या आ गया टू, ये क्या आ गया three, it is minus one, it is minus two, it is minus three. अब जरा ध्यान रखना बेटे इसको, जो मेरे पास y is equal to two है, y is equal to two बेटे ये y axis है, ये क्या है बेटे y axis, तो y is equal to two ये रहा, तो y is equal to two इसका मतलब ये y का पॉइंट है, तो ये कौन सा बेटे y axis में लाई कर रहा है, किस पर लाई कर रहा है, y axis में। लेकिन इसकी लाइन कैसे ड्रॉ करेंगे बेटे, ये y is equal to two से हमने लाइन ड्रॉ करनी है, y दो के बराबर है, इससे लाइन ड्रॉ करनी है, तो पॉइंट मिल गया। ये पॉइंट किसमें बेटे, y axis में, तो हम क्या करेंगे, y axis में कोई भी पॉइंट होगा वो क्या होगा बेटे, पैरेलल टू एक्स एक्सिस। अगर एक ही पॉइंट गिवन है, if it is given only one point, तो y is equal to two ये रहा बेटे, इस इक्वेशन का नाम क्या है, y is equal to two, इसका नाम क्या है, y is equal to two. This y is equal to two is a point which lie on y axis and parallel to, किसके पैरेलल है बेटे, एक्स एक्सिस के पैरेलल है। इसका मतलब इन दोनों के बीच की दूरी, ये जो दो लाइन है बेटे, इन दोनों लाइनों के बीच की दूरी कितनी है बेटे, टू यूनिट। कितने यूनिट है, टू यूनिट। तो इसका मतलब y इक्वल टू टू एक स्ट्रेट लाइन है जो किसके पैरेलल है बेटे, एक्स एक्सिस के पैरेलल है। तो ऐसी बेटे y, लेकिन क्या है, above the x axis, plus है तो ऊपर की तरफ, y is equal to minus three, तो ये पॉइंट किसमें लाई करेगा बेटे, y axis में लाई करेगा, y axis में लाई करेगा, लेकिन पैरेलल किसके होगा ये, एक्स एक्सिस के। किसके पैरेलल होगा, एक्स एक्सिस के। अगर एक क्वेश्चन पूछता है बेटे, what is the distance between the x axis and this line, ये जो लाइन आएगी इस लाइन और एक्स एक्सिस के बीच का डिस्टेंस कितना होगा बेटे, वो तीन यूनिट होगा। क्या कितना होगा, तीन यूनिट, लेकिन वो क्या होगा बेटे, एक्स एक्सिस से नीचे। देखो ध्यान से, y is equal to minus three, y is equal to minus three, minus one, minus two, minus three, ये रहा, इस एक पॉइंट मिल गया। इस पॉइंट से हमने क्या ड्रॉ किया बेटे, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की, ये आ गई। ये क्या बेटे, point on y axis which is parallel to x axis है, और इसका नाम क्या बेटे, y is equal to minus three, ये y is equal to minus three x axis के पैरेलल है, और इस एक्स एक्सिस और इस लाइन के बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना बेटे, एक, दो और तीन, ये कितना डिस्टेंस है, तीन यूनिट है बेटे, ये थ्री यूनिट है। कितने यूनिट है, three unit below y axis, ये रहा बिलो एक्स एक्सिस सॉरी।
और ये क्या बेटे, कितना डिस्टेंस है, दिस इज टू यूनिट। इन दोनों के बीच का distance two unit, two unit, it mean above x axis. अच्छा, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है बेटे, टू यूनिट है। कितने यूनिट है, टू यूनिट, पक्का। ऐसे बेटे पांच है। Is it clear? तो इसका मतलब y is equal to b, y का कोई भी पॉइंट गिवन होगा, y का कोई भी पॉइंट गिवन होगा, वो क्या बनाएगा बेटे, is a straight line. y is equal to b, ये क्या होगा बेटे, straight line, straight line which is parallel to, which is parallel to, parallel to किसके बेटे, एक्स एक्सिस के, किसके, एक्स एक्सिस के, ठीक है, एक्स एक्सिस के पैरेलल। ध्यान रखना बेटे। अब ये जरा दो पॉइंट देखो बेटे, इसका मतलब वाई एक्सिस की इक्वेशन क्या होगा बेटे, x is equal to zero. Y equation की एक्स, वाई एक्सिस की इक्वेशन क्या होगा बेटे, x is equal to zero. X axis की इक्वेशन क्या होगा बेटे, y is equal to zero. अगर मान लो x का पॉइंट गिवन है तो वो किसके पैरेलल होगा बेटे, वाई एक्सिस के पैरेलल होगा। और अगर y का पॉइंट गिवन है तो वो किसके पैरेलल होगा बेटे, एक्स एक्सिस के पैरेलल होगा। ये भी स्ट्रेट लाइन है, ये भी स्ट्रेट लाइन है। अगर केवल x की वैल्यू दे रखी है या y की वैल्यू दे रखी है तो वो एक्सिस के पैरेलल होंगी। किसके पैरेलल होंगी, एक्सिस के पैरेलल होंगी। ध्यान रखना बेटे। अगर मान लो कोई भी इक्वेशन दे रखी है बेटे, y is equal to three x और y is equal to four x और y is equal to minus three x और एक लिख दिया बेटे y is equal to m x। अब यहाँ चार मैंने एग्जाम्पल ले लिया बेटे। अगर आप देखोगे ये जो मेरे पास चार इक्वेशन हैं, इन चारों इक्वेशन में y is equal to three x, y is equal to four x कोई भी कांस्टेंट टर्म नहीं है, जबकि मेरे पास जो linear a x plus b y plus c equal to zero constant term भी होनी चाहिए थी। यहाँ हमारे पास कांस्टेंट टर्म नहीं है। सीधा राइट में x है और लेफ्ट में y है। जब इस टाइप की इक्वेशन हो बेटे, y is equal to three x, y is equal to four x, y is equal to minus three x, y is equal to m x. आप कहोगे जी ये तो ऐसे भी हो सकता है। देखो अगर ये प्लस का है, इधर जाके किसका जाएगा, माइनस का, तो y minus three x equal to zero ऐसे भी हो सकता है बेटे, ध्यान रखना। Y minus four x equal to zero, ये माइनस का है, इधर जाके किसका जाएगा बेटे, प्लस का, तो y plus three x equal to zero और y ये प्लस का है तो किसका जाएगा बेटे, माइनस का, इक्वल टू जीरो। अगर y minus three x equal to zero, y minus four x equal to zero, y plus three x equal to zero, y minus m x is equal to zero, या इस फॉर्म में हो या इस फॉर्म में हो, इस फॉर्म में हो या इस फॉर्म में, ध्यान रखना बेटे। <laughs> इस टाइप की जो linear equation in two variable है, ये भी क्या बनाएंगी, स्ट्रेट लाइन बनाएंगी। क्या बनाएंगी, स्ट्रेट लाइन। क्या बनाएंगे बेटे, स्ट्रेट लाइन होगी। क्या होगी ये, स्ट्रेट लाइन। इसका मतलब they are also, they are also straight line, straight straight line but ध्यान रखना बेटे, but passing through the origin. Passing किससे होगा बेटे? ओरिजिन से। पासिंग थ्रू ओरिजिन किससे पास होगा बेटे? ओरिजिन से पास होगा। क्यों पास होगा? देखो जरा, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं बेटे, y is equal to three x. अगर मैंने x की वैल्यू क्या रखी? Zero, put x is equal to zero, x की वैल्यू क्या आ रही है बेटे? जीरो। x की वैल्यू क्या रखी? जीरो। कभी भी ओरिजिन में हो तो x की वैल्यू जीरो रखना है या y की वैल्यू जीरो रखना है। तो y क्या आएगा बेटे? Three into zero is equal to zero. तो इसका मतलब अगर मैंने x जीरो रखा तो y भी जीरो आ गया। इन चारों कंडीशन में x की वैल्यू अगर हम जीरो रखेंगे तो y भी जीरो आएगा। चेक कर लो बेटे, x जीरो तो थ्री को जीरो से y जीरो, x की जगह क्या रख दिया? जीरो, फोर इंटू जीरो जीरो, तो y भी जीरो आ गया। X is equal to zero minus three into zero zero आ गया बेटे y भी। एम एम एक्स, एक्स की जगह जीरो तो y is equal to zero आ गया। तो इसका मतलब ये किससे पास होंगी बेटे? ओरिजिन से पास होंगी। ठीक है, अब हम नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में हम एक्सरसाइज करेंगे सॉल्व। कौन सी एक्सरसाइज करेंगे बेटे? एक्सरसाइज 4.3 सॉल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो बनेगी वो एक्सरसाइज 4.3 सॉल्व करेंगे। Thank for watching the video and please like, share and subscribe. शायद सब्सक्राइब तो कर ही देना। Thanks again.